बिल्कुल हॉक कहते हैं या या बारेन भी कहते हैं। हॉक या बारेन भी कहते हैं। बिल्कुल। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न हम बता रहे हैं आपको। एक होता है बुलॉक और एक होता है स्टीयर। देखिए इनमें क्या फ़र्क है? बुलॉक को मेनली कृषि कार्यों के लिए बधिया बनाया जाता है या फिर बनाया जाता है या पाला जाता है। स्टीयर को जो बधिया या कैस्ट्रेट किया जाता है वो मेनली मीट पर्पज के लिए किया जाता है। फिर भी इसमें थोड़ा और फ़र्क है। जो स्टीयर को कैस्ट्रेट किया जाता है या स्टीयर बनाया जाता है, वो जो इसके सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स है, उनके डेवलप होने से पहले, यानी हार्मोन्स के डेवलपमेंट से पहले, जो मेल हार्मोन्स है उनके डेवलपमेंट से पहले और बुलॉक जो बनाया जाता है, बुलॉक सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स के डेवलपमेंट होने के बाद में, यानी सेक्सुअल मैच्योरिटी से के बाद में बुलॉक बनाया जाता है। ठीक है? नेक्स्ट हमारा प्रश्न रहेगा आपसे, बताएँ कितने परसेंट डीसीपी से कम होने पर यूरिया मिलावट की जाती है? खाद्य पदार्थों में यूरिया की मिलावट कितने प्रतिशत से? हाँ बताएँ। बिल्कुल सही है, तेरह परसेंट। कुछ क्वेश्चंस हो सकता है रिपीट हो जाए, क्योंकि हाँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तेरह प्रतिशत से यदि कम डीसीपी है तो ऐसे खाद्य पदार्थों में क्या मिला दिया जाता है? यूरिया। अब रफेज और कंसंट्रेट की बात कर लेते हैं। रफेज और कंसंट्रेट की बात कर लेते हैं। यदि 18 परसेंट से यदि ज़्यादा क्रूड फाइबर है और टीडीएन 60 परसेंट से कम है टीडीएन, तो ऐसे चारों को हम रफेज कहते हैं या ऐसे खाद्य पदार्थों को हम चारे या रफेज कहते हैं। और ऐसे खाद्य पदार्थ पशुओं के जिनमें 18 परसेंट से कम क्रूड फाइबर हो और टीडीएन की मात्रा 60 प्रतिशत से ज़्यादा हो, इनको कहते हैं हम दाना या फिर कंसंट्रेट कहते हैं। ठीक है, फिर इस रफेज को भी इस तरह से तीन भागों में बांटा जाता है। Non maintenance type of roughage, एक मेंटेनेंस टाइप ऑफ रफेज और एक production type of roughage. Non maintenance का मतलब है जिसमें डीसीपी तीन प्रतिशत से कम हो, डीसीपी मतलब digestible crude protein three percent से भी बिलो हो, और मेंटेनेंस वाले का जो डीसीपी है तीन से पाँच परसेंट है। और अगर प्रोडक्शन की बात करें, प्रोडक्शन वाले रफेज का डीसीपी पाँच परसेंट से ऊपर होता है।
तो जो स्ट्रा होते हैं वो नॉन मेंटेनेंस में आते हैं। स्ट्रा आपने सुना होगा फसल के पकने के बाद सामान्यतः स्ट्रा बनता है या स्ट्रा बाई प्रोडक्ट के रूप में फसल में से अलग किया जाता है। जैसे व्हीट स्ट्रा होता है, राइस स्ट्रा ये होते हैं। तो ये फसल पकने, और आपको पता है जैसे फसल पकती है वैसे उसमें लिग्निन, पेक्टिन, सुबेरिन की मात्रा बढ़ जाती है, तो उनकी डाइजेस्टिबिलिटी घटती है। यही कारण है कि हे बनाने के लिए पादप की जो कटाई की जाती है वो पुष्पन की अवस्था में या फ्लोरिंग स्टेज में की जाती है हे में, और साइलेज बनाने में दूधिया अवस्था या मिल्किंग स्टेज में की जाती है। <clears throat> तो जो स्ट्रा है ये लो क्वालिटी के रफेज होते हैं, बिल्कुल इनके डीसीपी ज़ीरो होता है और इनका जो टीडीएन होता है वो लगभग 40 45 के आसपास होता है। तो यहाँ पर स्ट्रा आ जाएँगे, इसमें आ जाएगी जैसे ज्वार की कड़बी होती है वो मेंटेनेंस टाइप में आ गई, और प्रोडक्शन टाइप में जैसे ल्यूसर्न है और बरसीम है, इस तरह के लेग्यूमिनस जो फॉडर होते हैं वो इसमें आ जाते हैं। इसी तरह से कंसंट्रेट को भी आपने पढ़ा होगा, energy rich concentrate, protein rich concentrate, ये सिंपल चीजें हैं। अगला बताएँगे ऊन में, ऊन में नाइट्रोजन और सल्फर का रेशियो बताइए, बताएँ भाई। ऊन में, हाँ, ऊन में नाइट्रोजन और सल्फर का रेशियो बताएँ। देखिए बिल्कुल संदीप पाटीदार के अलावा सभी का गलत आएगा, मुझे पता है। ये देख लो सभी का गलत है। देखिए अगर हम पूछते यहाँ पर रूमिनेंट पशुओं के आहार में, तो आप सीधा सीधा एन अनुपात एस कर देते हैं दस अनुपात एक, लेकिन यहाँ पर आंसर आएगा पांच अनुपात एक। आप क्वेश्चन को अच्छे से नहीं पढ़ते हो। देखिए प्रश्न को पढ़ने का ही कोई अंदाज होता है, जो देखते ही आप सामने वाला जैसा कंफ्यूजन पैदा करता है वैसा आप घूम जाते हो। ऐसा क्यों है? इसको थोड़ा सुधारो। अगला हमारा क्वेश्चन रहेगा, बताइए। एक तो आपने सुना होगा स्टड बुल और एक सुना होगा स्क्रब बुल, और आप जानते भी होंगे स्टड बुल वे बुल होते हैं जिनको ब्रीडिंग के लिए रखा जाता है, ब्रीडिंग के लिए, और स्क्रब बुल वे बुल्स होते हैं जिनको कैस्ट्रेट कर दिया जाता है या जिनको प्रजनन अयोग्य बना दिया जाता है, जिनकी ब्रीडिंग, जिनसे ब्रीडिंग नहीं करवाई जाती, लो आ, कम आनुवांशिक लक्षणों वाले या घटिया किस्म के जो बुल होते हैं। हम आपसे पूछ रहे हैं कि ये वाले जो स्टड और स्क्रब में बांटा था वो कौन सी एक स्कीम थी जिसमें बुल्स को स्टड और स्क्रब स्क्रब बुल्स में बांटा था? कौन सी योजना थी भारत सरकार की जिसके तहत इस प्रकार का डिवाइडेशन हुआ था?
हाँ भाई ठीक है। की विलेज स्कीम, की विलेज स्कीम। अगला प्रश्न रहेगा हमारा, बताइए एक मिनरल होता है खनिज जिसको ग्लूकोज टॉलरेंस फैक्टर कहते हैं, ग्लूकोज टॉलरेंस फैक्टर बताओ किसको कहते हैं? बताइए ग्लूकोज टॉलरेंस फैक्टर किस खनिज को कहते हैं? बिल्कुल सही है, सबसे पहले आंसर आया है संदीप का क्रोमियम। और क्रोमियम के बारे में हम आपको बताएँ, क्रोमियम जो तत्व होता है, धात्विक तत्व है, ये क्रोमियम इंसुलिन, इंसुलिन की क्रियाशीलता के लिए आवश्यक होता है। ये भी बात ध्यान रखना, इंसुलिन की क्रियाशीलता के लिए क्रोमियम आवश्यक होता है और इंसुलिन के संश्लेषण के लिए जिंक आवश्यक होता है। इन, इंसुलिन के सिंथेसिस के लिए जिंक आवश्यक होता है, जबकि एक्टिविटी या उसकी क्रियाशीलता के लिए क्या आवश्यक होता है? क्रोमियम आवश्यक होता है। अगला प्रश्न बताएँगे आप, मुर्गी की पैरेट भी आपने सुना होगा, मुर्गी में पैरेट बीक कंडीशन किस तत्व की कमी से होती है? पैरेट बीक कंडीशन, मुर्गी की जो चोंच है वो तोते जैसी हो जाती है, ऊपरी जड़ा जबड़ा बड़ा होकर के और बीक को ढक लेता है इस तरह से। बिल्कुल कमल सोलंकी ने सबसे पहले आंसर दिया है, मैग्नीज की कमी से मुर्गी का जो ऊपरी जबड़ा है वो बढ़ जाता है और वो, वो इस तरह से, इस तरह से। अगला प्रश्न रहे, रहेगा आपके सामने, हाँ, सुअर में पैराकिरेटोसिस, पैराकिरेटोसिस रोग बताएँ भाई, ये किस तत्व की कमी से होता है जिसमें त्वचा खुरदरी और मेंज जैसी हो जाती है? त्वचा बिल्कुल मानसी सिंह का, पूर्वी का, दीप्ति का, सभी का, मोर सिंह, नरेंद्र, धन्नू सभी का आ गया। जिंक की कमी से पैराकिरेटोसिस हो जाता है जिसमें खुजली या मेंज जो हो जाती है जैसी स्किन हो जाती है। अगला प्रश्न आपसे है, एक रोग और है स्वोलन हॉक सिंड्रोम, ये मुर्गी का एक रोग है स्वोलन हॉक सिंड्रोम, ये किस तत्व की कमी से होता है बताएँ भाई। स्वोलन हॉक सिंड्रोम किस तत्व की कमी से होता है और ये किसमें होता है? मुर्गी में होता है। हाँ बिल्कुल ठीक है, सभी के सही है आंसर। हाँ zinc. Nihal Gothare. Next question आपसे हम कर रहे हैं, बताएँ ग्लूकोज के उपापचय के लिए, ग्लूकोज या मैं कहूँ कार्बोहाइड्रेट के उपापचय के लिए।
कौन सा धात्विक तत्व आवश्यक है? कौन सा धात्विक तत्व आवश्यक है? अब भी जस्ट हमने क्वेश्चन किया था एक, आपको याद हो तो ग्लूकोज टॉलरेंस फैक्टर बताया था जिसको, उसको इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि ग्लूकोज के उपापचय के लिए कौन सा, तो उसमें आंसर जाएगा क्रोमियम। कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज के उपापचय के लिए कौन सा? क्रोमियम। हमने ही बता दिया, आप मत बताइए। आपके लिए नया क्वेश्चन है cage layer fatigue. Cage layer, ये आपके सामने एक बीमारी का नाम है केज लेयर फटीग। फटीग का मतलब होता है थकान। जो पिंजरों में रहने वाली मुर्गियां होती हैं उनमें थकान आना, ये किस तत्व, किस विटामिन की कमी से होती है? <clears throat> बताएं भाई। देखिए फिर मैंने आपको झटका दिया है, ज्यादातर बच्चों का गलत है, मुझे पता है आपको दोनों याद है लेकिन आप नहीं बता पा रहे। हमने यदि आपसे पूछा होता केज लेयर पैरालिसिस तो आप बताते विटामिन डी। दो, दो तीन बच्चों का सही है ये, और जबकि केज लेयर फटीग जो होता है ये विटामिन सी की कमी से होता है। ध्यान दें, केज लेयर फटीग जो डिजीज है वो कंडीशन है वो विटामिन ए सी की कमी से, और केज लेयर पैरालिसिस है ये विटामिन डी की कमी से। बिल्कुल आगे से ये ध्यान रखिए, cage layer fatigue, cage layer paralysis. अगला हम आपसे पूछते हैं, बताएं। <clears throat> हाँ, विटामिन जो डी है उसको हम सनशाइन विटामिन भी कहते हैं। एकमात्र ऐसा विटामिन है जो प्रकृति से सीधे प्राप्त होता है। सूर्य की जो धूप में अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं वो जब स्किन पर गिरती हैं तो स्किन में जो अर्गोस्टेरॉल्स या कोलेस्ट्रॉल है वो विटामिन डी में बदल जाता है। विटामिन डी दो फॉर्म में पाया जाता है, एक तो डी टू और एक डी थ्री। डी टू का नाम होता है अर्गोकैल्सीफेरॉल और डी थ्री का नाम होता है कोलेकैल्सीफेरॉल। डी थ्री ज़्यादा एक्टिव होता है, विटामिन डी को सनशाइन विटामिन भी कहते हैं। इस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं। विटामिन डी कैल्शियम और फास्फोरस के मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है, सहायक होता है। अब हमारा प्रश्न आपसे रहेगा कि जैसा कि कैल्शियम की कमी से लेदरी एग सेल कंडीशन हो जाती है, ये जो अंडे का जो कवच है, एग सेल है, वो चमड़े जैसा हो जाता है, वैसे ही विटामिन डी की कमी से ही लेदरी एग सेल हो जाता है। हम ही ने आंसर दिया आपको। तो हाँ, तो अगला प्रश्न आपसे रहेगा, बताएं भाई, गूज स्टेपिंग एक सुअर में, जो गीज पक्षी होता है वैसे सुअर जब चलता है, गूज स्टेपिंग, बताओ ये किस विटामिन की कमी से गूज स्टेपिंग वाली कंडीशन होती है? आर्या, पवन, बिल्कुल ठीक है आंसर आपका, विटामिन बी फाइव की कमी से क्लैपिंग होता है। अगला प्रश्न थोड़ा सा टफ है, बताएँ एफ एल के एस, सभी बच्चों का सही है। एफ एल के एस ये किस विटामिन की कमी से होता है? फुल फॉर्म हम बताते हैं, fatty liver kidney syndrome. Ajju Yadav, बिल्कुल संदीप पाटीदार ने सबसे पहले लिखा बायोटिन, यानी इनका तो बिल्कुल हाँ जो निशाना है वो बिल्कुल ठीक जाता है। विटामिन बी सेवन, और इसी बी सेवन को बायोटिन भी कहते हैं, सल्फर युक्त विटामिन है। इसके साथ थायमिन जो बी वन होता है, बी वन और बी सेवन ये दोनों सल्फर युक्त विटामिन होते हैं। और इसको anti egg white injury factor भी कहते हैं, जो अं-, कच्चे अंडे में एविडिन होता है वो इसको नष्ट कर देता है। तो अंडे की सफ़ेदी का रोग कारक भी इसको कहते हैं। अगला प्रश्न रहेगा आपसे, डॉग का जो ब्लैक टंग रोग है, ब्लैक टंग डिजीज, कुत्ते का जो ब्लैक टंग डिजीज है ये किस कमी से होता है? बताएं भाई। आर्या, शीश, केश, बिल्कुल ठीक है आपका answer B three, vitamin B three की कमी से क्या हो जाता है? हाँ, ये black tongue disease in dog, ये वाली कंडीशन हो जाती है। अगला प्रश्न आपसे रहेगा, जो मुर्गी का घर होता है, यानी जिसको पोल्ट्री हाउस कहते हैं हम, मुर्गी हाउस या पोल्ट्री हाउस का जो घर होता है पोल्ट्री हाउस का, उसकी जो दिशा है वो बतानी है आपको, शॉर्ट में लिख देना वो कैसे रहती है, नॉर्थ टू साउथ रहती है या ईस्ट वेस्ट, इनमें से कोई एक सेलेक्ट करो दोनों में से। पूर्व से पश्चिम में बनाना चाहिए या फिर उत्तर से दक्षिण में बनाना चाहिए? बिल्कुल सही है, ईस्ट से वेस्ट में। और जबकि एक अच्छी जो डेयरी फार्म होता है उसकी जो दिशा होती है वो होती है नॉर्थ टू साउथ, ये वाली जो दिशा होती है डेयरी है, जबकि ये वाली जो है ये वाली, ये तो मुर्गी और ये डेयरी। अगला प्रश्न आपसे रहेगा, एक दूध निकालने की विधि जो फुल हैंड मिल्किंग जिसको कहते हैं और सबसे अच्छी विधि है दूध निकालने की, उसका एक नाम और है, वो बताएं आप। Full hand milking.
अब बताएँ भाई, फुल हैंड मिल्किंग का एक नाम और है। बिल्कुल संदीप पाटीदार ने बता दिया fisting. Very good, fisting, fisting, F I S T I N G, fisting यानी पूर्ण हस्त विधि। इस प्रकार से थन को बड़े थन वाले पशुओं में इस प्रकार की विधि अपनाई जाती है जिसमें पूरे थन को इस प्रकार से पकड़ा जाता है और दूध निकाला जाता है। इससे कम से कम चोट आती है। और एक विधि होती है स्ट्रिपिंग, जिसमें इस प्रकार से इंडेक्स फिंगर और थंब से इस तरह से पकड़ा जाता है। जिनके थन छोटे होते हैं उनमें फुल हैंड मिल्किंग। और एक जो विधि होती है वो नकलिंग, वो सबसे खराब विधि होती है। उसमें अंगूठा लगा करके इस प्रकार से दूध निकाला जाता है, इसमें फाइब्रोसिस हो जाती है थन के अंदर। ये तीनों विधियां हैं, इनमें सबसे अच्छी और ख़राब भी आपको मैंने बता दी। अब आपसे पूछते हैं हम क्वेश्चन, बताएं एक ग्रूमिंग किया जाता है पशुओं में, ग्रूमिंग, ग्रूमिंग से क्या है, ब्लड सर, ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, स्किन की चमकदार होती है, हेयर कोट अच्छा रहता है, शाइनी रहता है, ये सब फायदे हैं। पशु में स्फूर्ति रहती है, चुस्ती रहती है, ग्रूमिंग। तो ग्रूमिंग के दो नाम और बताएं आप। ग्रूमिंग के फायदे नुकसान आप जानते हैं, <clears throat> के दो नाम बता दीजिए। हाँ बिल्कुल, टिक हट जाती है और कीचड़ हट जाता है, इस बिल्कुल इसको भैया खुरहरा भी कहते हैं, ठीक है, बिल्कुल खुरहरा भी कहते हैं। एक तो खुरहरा बता दिया, ये तो हिंदी शब्द हो गया, खुरहरा कहते हैं, ठीक है। एक नाम और हम बता देते हैं, कोई नहीं बता पा रहा, वो कहते हैं कॉम्बिंग। कॉम्बिंग भी कहते हैं क्योंकि इसमें जो डेंडी ब्रुश है वो यूज जाती है, डेंडी ब्रुश या कंघा को बोलते हैं, मोटे मोटे वाला कंघा, और कॉम्बिंग भी कहते हैं, इसको ब्रुशिंग भी कहते हैं, ब्रुशिंग भी कहते हैं। <clears throat> तो एनिमल्स की रेगुलर क्या होनी चाहिए, ब्रुशिंग होनी चाहिए। अगला जो प्रश्न आपसे रहेगा, सेवन डाई हाइड्रो कोलेस्ट्रॉल, ये आपके जो सामने ये कंपाउंड दिया गया है, ये कंपाउंड किसका प्रिकर्सर है, किस विटामिन का पूर्ववर्ती पदार्थ है? दीप्ति तिवारी, मिहिर पाटीदार बताएं, मानसी बताएं, ये किसका प्रिकर्सर है, कौन से विटामिन का प्रिकर्सर है? बिल्कुल सभी का आ गया राधे राठौड़, ये विटामिन डी का प्रिकर्सर है। हाँ भाई, अगला प्रश्न बताएंगे, रेटिनॉल, रेटिनॉल किस विटामिन का, सॉरी हाँ, किस विटामिन का रासायनिक नाम है, बताएं किस विटामिन का रासायनिक नाम है, चलो ऐसे बता दीजिए।
ऐसे बता दीजिए। बिल्कुल ठीक है, विटामिन ए का रासायनिक नाम है। ये विटामिन ए है, ये तीन रूपों में पाया जाता है। देखिए रेटिनेल, रेटिनेल और रेटिनोल और रेटिनोइक अम्ल, रेटिनोइक अम्ल। अब इसमें सबसे जो एक्टिव फॉर्म होती है रेटिनॉल होती है, और रेटिनॉल कैरोटीन का, कैरोटीन से आप जानते होंगे कैरेट, कैरेट यानी गाजर, गाजर, गाजर में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, हरी सब्जियों में ज़्यादा पाया जाता है कैरोटीन, और ये प्रिकर्सर होता है, इसका पूर्ववर्ती पदार्थ होता है कैरोटीन, और कैरोटीन से ही लीवर में जाकर के रेटिनॉल या फिर विटामिन ए बनता है। अगला प्रश्न आपसे रहेगा, एक बीमारी आपने सुनी और ये किस तत्व की अधिकता से होता है? पीट स्क्योर किस तत्व की अधिकता से होता है? मान मानसी गलत है, ये मोलिब्डेनम की अधिकता से होती है। ये सेलेनियम कौन बता रहा है भैया? ये मोलिब्डेनम की अधिकता से होती है। तो पीट स्क्योर और एक तीर्थनेस, तीर्थनेस, ये दो जो समस्याएं आती है ये किसकी? मोलिब्डेनम की अधिकता से आती है। <clears throat> इसमें कोयले जैसे काले दस्त हो जाते हैं पीट। अगला प्रश्न बताएंगे, मुर्गी में फ्रिजल्ड फीदर्स, फ्रिजल्ड फीदर्स, मुर्गी के अंदर फिजल्ड फीदर जो कंडीशन है वो किस तत्व की कमी से होती है? बिल्कुल उदिता राय, वेरी गुड। ये जिंक की कमी से, जिंक की कमी से क्या हो जाता है? फ्रिजल्ड फीदर्स हो जाता है। इसके अंदर होता है मुर्गी में। अब हमने जैसे ये स्क्योरिंग, स्क्योर कहा था, तो स्क्योरिंग का मतलब होता है ऐसे दस्त, लगातार दस्त होते रहना, पतले दस्त लगातार होते रहना, उसको स्क्योरिंग कहते हैं। त्वचा के वर्णकों के लिए, बालों के रंग के लिए भी कॉपर जिम्मेदार होता है। कॉपर की कमी से बालों का रंग भी उड़ जाता है। आपको बता चुका मैं, कॉपर टायरोसिनेज एंजाइम है, की सक्रियता के लिए आवश्यक होता है और उससे मेलेनिन का सिंथेसिस होता है। मेलेनिन पिगमेंट जो होता है वर्णकों के लिए, स्किन और बालों के वर्णकों के लिए जिम्मेदार होता है। तो इसको स्क्योरिंग का मतलब होता है दस्त। <clears throat> नेक्स्ट एक बीमारी और है ऑस्टियोपीनिया। ऑस्टियोपीनिया ये बताएं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, किस तत्व की कमी से होता है बताएं। नरेंद्र मानसी, राय बताएँ ऑस्टियोपीनिया किस, बिल्कुल वेरी गुड, कॉपर की कमी से होता है, कॉपर की कमी से। यदि मान लो कॉपर की टॉक्सिसिटी हो गई, कॉपर की टॉक्सिसिटी हो गई, तो आपको पता है हरे दस्त आते हैं कॉपर की पॉइजनिंग में पशु के, ये एक सिम्टम है विशेष। और इसमें कौन सा एंटीडोट दोगे आप? धारवे, बिल्कुल मोलिब्डेनम के अलावा बताना है आपको, आपको ये तो पता है मोलिब्डेनम कॉपर का विरोधी तत्व है, लेकिन मोलिब्डेनम के अलावा बताना है आपको, इसके नहीं बताया, एक ने भी नहीं बताया। ठीक है भाई, संदीप पाटीदार ने बताया डी पेनिसिलामाइन, पेनिसिलामाइन, बिल्कुल ठीक है। अगला प्रश्न आपसे रहेगा, आयरन की टॉक्सिसिटी, एफी की टॉक्सिसिटी में आप क्या दोगे? एफी की, आयरन की टॉक्सिसिटी में आप क्या दोगे? नहीं, आर्या ने बताया सोडियम नहीं, बिल्कुल डेफेरोक्सामाइन, डेफेरोक्सामाइन, ये है आयरन का एंटीडोट। एंटीडोट ही हम पूछने लग गए तो आपसे और पूछते हैं, बताएं बताएं यूरिया पॉइजनिंग का एंटीडोट क्या है? कई बार आपसे किया मैंने, देखिए आज थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर मुझे रखना पड़ेगा। शंकर निनामा, यूरिया पॉइजनिंग का एंटीडोट बताएं। बिल्कुल एसिटिक एसिड, हाँ फाइव परसेंट एसिटिक एसिड और ठंडा पानी, या विनेगर भी बोलते हैं इसको, या सिरका, सिरका, हाँ भाई, क्योंकि यूरिया आपको पता है जब डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में जाता है तो अमोनिया उत्पन्न करता है, और अमोनिया की प्रकृति क्षारीय होती है। उस क्षारीयता को कम करने के लिए हम अम्ल देते हैं जिसको हम कह रहे हैं सिरका। अगला प्रश्न बताएंगे, हाँ टॉक्सिकोलॉजी से एक प्रश्न, यानी न्यूट्रिशन के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है और टॉक्सिकोलॉजी के हिसाब से भी एक प्रश्न पक्का बनेगा। मिथाइलिन ब्लू जो है, मिथाइलिन ब्लू ये नाइट्रेट पॉइजनिंग का एंटीडोट, नाइट्रेट पॉइजनिंग का एंटीडोट है, ये वन परसेंट सॉल्यूशन में काम ली जाती है। अगला आपको बता देता हूं मैं, आर्सेनिक पॉइजनिंग में आपको बाल काम में लेना है, ब्रिटिश एंटीलिविसाइड काम में लेना है, आर्सेनिक, आर्सेनिक। और इसके अलावा हम लेड की बात करें तो लेड पॉइजनिंग में भी आप बाल काम में ले सकते हो। इस बाल को डाइमरकैप्रोल भी कहते हैं।
ये। और लेड के अंदर एक और ले सकते हो आप, कैल्शियम ईडीटीए। के बाद आपको एचसीएन पॉइजनिंग या साइनाइड पॉइजनिंग का पता ही होगा। में सोडियम नाइट्राइट सोडियम नाइट्राइट और सोडियम थायोसल्फेट देते हैं। सोडियम नाइट्राइट और सोडियम एचसीएन पॉइजनिंग में एचसीएन के बाद, यानी साइनाइड पॉइजनिंग के बाद हम बात करें, जैसे मान लीजिए पीला कनेर पीला कनेर पशु ने खा लिया तो पीले कनेर के लिए तो नीरियम बोलते हैं, ये फूल, इस पॉइजनिंग में आप उसको दे सकते हो एट्रोपिन। तुम देखते जाइए आप सिर्फ ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग में, ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग में देते हैं एट्रोपिन। ये ड्रग ऑफ चॉइस है या एंटीडोट, जिसको हम प्रॉपर एंटीडोट कहेंगे, एट्रोपिन सल्फेट ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग में। और ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग के लिए याद रखने योग्य बिंदु बता रहा हूँ, इसमें एक एंजाइम होता है एसिटाइल कोलिनेस्टरेज, ये एसिटाइल कोलिनेस्टरेज को बांध दिया जाता है, एसिटाइल कोलिन, इस एंजाइम को इनिबिट कर दिया जाता है, काम करने से रोक दिया जाता है ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग में। अगली एक और बात मैं आपको बताऊं, जो साइनाइड पॉइजनिंग होती है एचसीएन वाली, यानी प्रसिक एसिड वाली, या फिर यूं कहें धुरिन पॉइजनिंग, ज्वार की विषाक्तता जो होती है, उसमें एक एंजाइम होता है जिसको कहते हैं हम cytochrome, cytochrome oxidase. Cytochrome oxidase enzyme को क्या कर दिया जाता है, इनिबिट कर दिया जाता है, यानी इसको काम करने से रोक दिया जाता है, साइटोक्रोम ऑक्सीडेज एचसीएन पॉइजनिंग। और जो नाइट्रेट पॉइजनिंग होती है, उस नाइट्रेट पॉइजनिंग में क्या होता है, जो हीमोग्लोबिन है वो नाइट्रेट से क्या करके मेथेमोग्लोबिन बना लेता है, या मेथेमोग्लोबिन या मेट हीमोग्लोबिन आप इसको कह सकते हो। ये एक परमानेंट एक ब्राउन कलर का या फिर एक कंपाउंड होता है ब्राउन ब्लू कलर का, इसमें क्या है, त्वचा कैसी हो जाती है, कैसी हो जाती है, ब्लू, यानी साइनोसिस वाली स्थिति हो जाती है, यानी नीलापन आ जाता है इसमें नाइट्रेट पॉइजनिंग। और जो नाइट्रेट पॉइजनिंग होती है, इन प्लांट्स में नाइट्रेट्स की अधिकता होती है, या जल, आपको पता है सतही जल होता है, ग्राउंड वाटर, जैसे तालाब हुआ, ग्राउंड वाटर में नाइट्रेट्स की अधिकता होती है। और नाइट्रेट से एक टेस्ट भी किया जाता है, दूध में पानी की मिलावट का टेस्ट। यदि दूध में तीन परसेंट से ज़्यादा अगर मान लीजिए पानी मिलाया गया, चूंकि तीन परसेंट तो अलाउ है, तीन परसेंट से ज़्यादा पानी मिलाया गया तो उसको नाइट्रेट टेस्ट द्वारा पकड़ लिया जाता है उसकी जांच में। नाइट्रेट्स स्तन ग्रंथियों के द्वारा सिक्रेट नहीं होते, ये बात हमने आपको पहले भी बताई थी। तो ये नाइट्रेट्स ग्राउंड वाटर में पाए जाते हैं।
और नाइट्रेट पॉइजनिंग के बारे में हम बता दिया। नाइट्रेट्स की पॉइजनिंग होती है ज़्यादातर ओट से। ओट जानते हो आप? जाइए तो ओट हे पॉइजनिंग बोलते हैं। काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं। अगला यदि आपसे मैं पूछूं बिनोला, बिनोला आप जानते ही हो, कपास यानी कॉटन सीड। कॉटन सीड की यदि पॉइजनिंग हो गई या फिर ज़्यादा दे दिया, इसमें हम क्या देते हैं? वन परसेंट कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और one percent F E S O four ferrous sulphate देते हैं। आपको पता है कॉटन सीड या बिनोला जो होता है इसमें गोसीपोल पाया जाता है, गोसीपोल आयरन की कमी करता है, तो जैसे बिनोले के साथ में ये देना ठीक रहता है। और यदि मान लीजिए माइमोसिन, आपने सुना होगा, माइमोसिन जो है सुबाबुल में पाया जाता है, माइमोसिन टॉक्सिन है, माइमोसिन। माइमोसिन को हमें दूर करना है तो जो सुबाबुल की पत्तियां हैं उनको स्टीम ट्रीट करना पड़ता है भाप से, या उन्हें सूखा करके हिलाना पड़ता है। ज़्यादातर जो एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर्स होते हैं प्लांट्स में, वो गर्म करने पर या उबालने पर या हीट ट्रीटमेंट करने पर वो चले जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, सोयाबीन है, मूंग है, जितने भी दलहनी होते हैं ज़्यादातर उनमें ट्रिप्सिन इनहिबिटर और काइम काइमोट्रिप्सिन इनहिबिटर पाए जाते हैं। मीन्स प्रोटीएज जो एंजाइम होता है जो प्रोटीन का पाचन करता है, उनके विरोध में उनके पाचन को रोकने वाले पदार्थ पाए जाते हैं। जब उनको स्टीम ट्रीट किया जाता है या उनको गर्म किया जाता है, सेका जाता है, बॉईल किया जाता है, उबाला जाता है, हीट ट्रीटमेंट किया जाता है, तो उनके अंदर जो एंटी न्यूट्रिशन फैक्टर्स हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम टॉक्सिसिटी की बात करते हैं ना, तो इसमें हम एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर्स को भी शामिल करते हैं। जरूरी नहीं है टॉक्सिकोलॉजी में प्लांट्स से भी टॉक्सिसिटी हो जाती है। ऐसे ही आपसे अगर मैं मरकरी की पॉइजनिंग में बात करूं तो इसमें ब्रिटिश एंटी लिपिसाइड काम में लेते हैं बाल। और इसके अलावा अगर फ्लोरीन फ्लोरीन पॉइजनिंग की बात करूं तो आपको पता है फ्लोरीन और सेलेनियम दोनों की कमी और अधिकता दोनों ही परेशान करती है। सेलेनियम की कमी से भी रोग होते हैं, वैसे ही फ्लोरीन की कमी से भी रोग होते हैं और इनकी अधिकता से भी रोग होते हैं। फ्लोरीन की कमी से डेंटल कैरीज हो जाता है और अधिकता से हो जाता है फ्लोरोसिस। फ्लोरोसिस का मतलब है दांतों में, हड्डियों में फ्लोरीन का जमा होना। और फ्लोरीन और सेलेनियम दोनों ही तत्व ऐसे हैं जिनसे कुछ विशेष भाग शरीर के वो प्रभावित होते हैं। आपने देखा होगा खुर, खुर है या सींग है या फिर हड्डियाँ हैं, दांत हैं, इस प्रकार के भाग इन दोनों तत्वों से प्रभावित होते हैं और सेलेनियम से। तो इनकी कमी और अधिकता, सेलेनियम की कमी और अधिकता आपको खूब अच्छे से पता है। सेलेनियम की जो अधिकता है ये तीन तरह से होती है, एक तो एक्यूट, एक सब एक्यूट और एक क्रोनिक। एक्यूट वाली में पेट दर्द होता है, दस्त आता है, आफरा हो जाता है। सब एक्यूट वाली को ब्लाइंड स्टेगर्स कहते हैं, ब्लाइंड स्टेगर्स कहते हैं, और क्रोनिक वाली को कहते हैं एल्कली डिजीज। इसमें खुर का खोल भी उतर जाता है कई बार एल्कली डिजीज। अब हम बात करते हैं अदर पॉइजनिंग की। तो जैसे ओपियोइड है, अफीम वाले, अफीम वाले जो आपको प्लांट्स हैं या ओपियम को हम बोलते हैं पेपेवर सोमनिफेरम। ध्यान रखना, मेडिसिनल प्लांट्स के बॉटनिकल नेम भी पूछे जा सकते हैं। जैसे अफीम का होता है पेपेवर सोमनिफेरम, जो पॉपी जो प्लांट होता है इसके कैप्सूल प्राप्त किया जाता है। ज़्यादा तो इम्पोर्टेंट नहीं है, पर कभी-कभी एग्जामिनर जनरल क्वेश्चंस भी कर लेता है, ज़रूर नहीं है आपके पढ़े हुए। हाँ, लेकिन पिछली क्लासों में जैसे दसवीं में या बारहवीं में या कहीं न कहीं आपके ये आए होंगे इसी प्रकार से, तो हम उनकी बात नहीं करके ओपियोइड टॉक्सिसिटी का एंटीडोट बताते हैं। आ, जो <clears throat> नेलोरफिन है, नेलोरफिन है या फिर तो हम नेलोक्सोन कहते हैं, ये ओपियोइड एंटागोनिस्ट होता है, यानी अफीम की टॉक्सिसिटी में आप नेलोरफिन दे सकते हो। इसके अलावा हम बारबिचुरेट्स की बात करें, बारबिचुरेट्स की, बारबिचुरेट्स आपको पता है ये सीएनएस डिप्रेस करने के लिए काम में लिए जाते हैं, जो कि यूरिया और एक एसिड है मेलोनाइल, उससे ये बनते हैं बारबिचुरेट्स। तो बारबिचुरेट्स का जो एंटीडोट है वो होता है बेमेग्राइड, बेमेग्राइड। ओपियोइड्स का होता है नेलोरफिन, बारबिचुरेट्स का होता है बेमेग्राइड। यदि एल्केलॉइड्स किसी पशु ने खा लिए, कोई सा भी एल्केलॉइड हो, उसके लिए स्पेसिफिक कोई ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन टेनिक एसिड एंटीडोट के रूप में काम कर सकता है। टेनिक एसिड, टेनिक एसिड। और वैसे ही आ, हम एफ्लाटॉक्सिन्स की बात करें, एफ्लाटॉक्सिन्स के एक्टिवेटेड चारकोल सबसे बेस्ट रहता है एफ्लाटॉक्सिन्स के लिए, एक्टिवेटेड चारकोल। तो ये हमने कुछ टॉक्सिसिटी डिस्कस की, यानी पॉइजनिंग्स डिस्कस की। वैसे ही स्वीट क्लोवर जो होता है, आपने एक पौधा सुना होगा स्वीट क्लोवर, में विटामिन के के जो कि एंटी हिमोरेजिक विटामिन होता है। आपको पता है स्वीट क्लोवर जो एक प्लांट होता है वो किसको नष्ट करता है? वो विटामिन के की कमी करता है।
हाँ, विटामिन के की कमी करता है। और बच्चों को कमेंट करने की जल्दी है, ठीक है, हम आपसे कमेंट करवाते हैं, क्वेश्चन पूछ ही लेते हैं। बताइए सी एन एस स्टिमुलेंट का एग्जाम्पल बताइए, किसी भी सी एन एस स्टिमुलेंट का एग्जाम्पल बताइए। जतिन अग्रवाल, कमल सोलंकी, ए ट्रू ट्रू बताएँ। सी एन एस स्टिमुलेंट का एग्जाम्पल बताएँ। वेरी गुड, निकेथेमाइड, कमल सोलंकी ने बता दिया निकेथेमाइड। इसी तरह से हम रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट, रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट बताएँ, श्वसन तंत्र को उद्दीप्त करने वाला कंपाउंड बताएँ। ठीक है भाई, सीएनएस स्टिमुलेंट हो गया, इसके बाद रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट भी बता दीजिए। नहीं है साल्बुटामोल नहीं है भाई, स्टिमुलेंट नहीं है साल्बुटामोल। देखिए साल्बुटामोल तो ब्रोंकियोडाइलेटर है। ब्रोंकियोडाइलेटर वे पदार्थ होते हैं, वे रासायनिक पदार्थ या वे औषधियां होती हैं जो ब्रोंकियोल्स को चौड़ा करती हैं, जिससे, हाँ ये आर्यन ने ठीक बताया, कोरामिन, डेरीफाइलिन नहीं है, ये सब ब्रोंकियोडाइलेटर्स होते हैं जो ब्रोंकियोल्स को क्या करते हैं, चौड़ा करते हैं, जिससे ऑक्सीजन ज्यादा जाए। जो दिमाग पर काम करके और, और यदि नहीं, CO2 तो उल्टा कम ही करेगा, CO2 <coughs> हाँ रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट, ठीक है। अगला प्रश्न रहेगा हमारा आपसे, ये CO2 तो लोकेंद्र सिंह क्या लिखा, डॉक्सा, हाँ अब सही आंसर आ गया, ठीक है भाई। जो डॉक्साप्राम हाइड्रोक्लोराइड होता है, डॉक्साप्राम HCl क्या करता है ये, ब्रेन पर जाकर के जो मेडुला ऑब्लांगेटा, जो कि आपको पता है श्वसन का केंद्र होता है, उसको ये स्टिमुलेट करता है। हाँ भाई, अगला प्रश्न हमारा रहेगा, स्टार्च इक्विवेलेंट का आपने नाम सुना होगा। स्टार्च इक्विवेलेंट एक फीडिंग स्टैंडर्ड है, न्यूट्रिशन में हम पढ़ते हैं स्टार्च इक्विवेलेंट फीडिंग स्टैंडर्ड, ये किसने दिया था बताइए भाई। स्टार्च इक्विवेलेंट जो फीडिंग स्टैंडर्ड है ये किसने दिया था?
शायद आपके फीडिंग स्टैंडर्ड्स केलनर ने दिया था। तो ये आंसर आपका केलनर नाम के साइंटिस्ट ने स्टार्च इक्विवेलेंट दिया था। इसके बाद हम पूछ रहे हैं आपसे खाद्य पदार्थों में नमी की मात्रा किस उपकरण से ज्ञात करते हैं? खाद्य पदार्थों में नमी यानी मॉइस्चर यानी H2O जिसको हम कह सकते हैं कि मात्रा किससे ज्ञात करते हैं? बताएँ, खाद्य पदार्थों में नमी की मात्रा किससे ज्ञात करते हैं? बिल्कुल विकास डांगी का आंसर आ गया। हॉट कैलाश, कैलाश गलत है भैया, टॉक्सलेट कैसे कर रहे हो आप? Hot air oven, hot air oven हम आपको बता देते हैं, इस तरह से बक्से नुमा उपकरण होता है जिससे हम स्टरलाइजेशन में भी काम में लेते हैं। जैसे मान लीजिए ये पेट्री डिश है, इसमें हमने हरा चारा भर लिया, ये यहाँ पर हमने हरा चारा भर लिया, इस हरे चारे को भर करके इसके अंदर रख दिया। रखने के बाद इसका टेम्परेचर हम इसमें ऑन कर देते हैं। यहाँ थर्मोस्टेट होता है टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए, और इसमें पहले वेइंग कर ली जाती है और बाद में वेइंग कर ली जाती है। पहले तोल लो, बाद में गर्म करने के बाद में काफ़ी देर बाद, घंटे भर बाद तोल लो इसको। तो जो नमी है ये उड़ जाती है, यानी जितनी नमी उड़ी उतनी ही पानी की कमी हुई, तो वो पानी की मात्रा इनडायरेक्टली हमने ज्ञात कर ली। वैसे ही आपसे मैं पूछूं, मफल भट्टी जो होती है, मफल फर्नेंस, मफल भट्टी जिसको कहते हैं, लगभग 660 डिग्री सेंटीग्रेड इसका तापमान होता है। इससे पेड़ पौधों में या चारे में या खाद्य पदार्थों में राख की मात्रा या खनिजों की मात्रा ज्ञात की जाती है। इसमें क्या है, टोटल एस, टोटल एस ज्ञात की जाती है, यानी जला दिया जाता है उस मफल भट्टी के अंदर, जो बचता है वो खनिज पदार्थ होता है। ऐसे ही आपको हम बताएँ एन एफ ई, आपने सुना होगा nitrogen free extract. Nitrogen free extract का मतलब होता है जो घुलनशील या सोल्यूबल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं चारे में या पशुओं के खाद्य पदार्थों में, घुलनशील कार्बोहाइड्रेट, इनको हम एन एफ ई कहते हैं। और जो अघुलनशील होते हैं उनको बोलते हैं क्रूड फाइबर्स, अघुलनशील उनको बोलते हैं अघुलनशील या जो नॉन सोल्यूबल, आपको पता है cellulose, hemicellulose, lignin, pectin, suberin, ये सब तो क्रूड फाइबर में आते हैं। और जो स्टार्च है या फिर ग्लूकोज, फ्रैक्टोज, जो विभिन्न प्रकार की शर्कराएं जो बहुत अच्छी डाइजेस्टिबल होती हैं और घुलनशील होती हैं, वो किस में आती हैं? वो आती है नाइट्रोजन फ्री एक्सट्रैक्ट में। यानी एक तरह से कार्बोहाइड्रेट भी दो रूपों में हमने इसको डिवाइड किया यहाँ पर न्यूट्रिशन में। अब आप ध्यान दीजिए, क्रूड फाइबर का एस्टिमेशन किससे किया जाता है? क्रूड फाइबर का एस्टिमेशन किया जाता है H two S O four, यानी सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ इसको बॉईल करके और इन रेशों की मात्रा ज्ञात की जाती है। और सेल्यूलोज जो होता है, सेल्यूलोज ये एक ऐसा पदार्थ है, ऐसा कार्बनिक पदार्थ है जो प्रकृति में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक पदार्थ कहलाता है। सेलुलोज को हम बायोलॉजिकल प्लास्टिक भी कहते हैं। और सेलुलोज बनता किससे है? ये बीटा डी ग्लूकोज का बहुलक है, पॉलीमर है। बीटा डी ग्लूकोज की बहुत सारी यूनिट्स जुड़ करके सेलुलोज का निर्माण करती है। फिर सेलुलोज को डाइजेशन, डाइजेस्ट करने के लिए किसी भी वर्टिब्रेट जानवर में क्षमता नहीं होती है। और सेलुलोज का जो डाइजेशन किया जाता है केवल और केवल सूक्ष्म जीवों द्वारा, यानी बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, इनके द्वारा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा पशुओं के रूमन में किया जाता है। अब जरूरी नहीं है रूमन में ही हो, जो छोटे कीड़े मकोड़े जो जैसे दीमक होती है, दीमक भी बुक्स को या फिर लकड़ी को खा जाती है। लकड़ी और बुक्स में क्या होता है, सेलुलोज। तो दीमक की जो गट होती है उसमें एक ट्राइकोनिम्फा नाम का एक प्रोटोजोआ होता है, वो भी डाइजेशन करता है सेलुलोज का। तो सेलुलोज के डाइजेशन की जो कैपेसिटी है या फिर सेलुलेज एंजाइम है, केवल सूक्ष्म जीवों या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा ही बनाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न हम आपसे करते हैं, चारे का क्षारीय उपचार। थोड़ा सा ट्रैक बदलते हैं, चारे का क्षारीय उपचार। देखिए चारे का क्षारीय उपचार से आप क्या समझते हो? एल्कली ट्रीटमेंट ऑफ रफेज। और कौन से रफेज का एल्कली ट्रीटमेंट किया जाता है? जो रफेज डाइजेस्ट नहीं हो, जिस रफेज में लिग्निन, पेक्टिन, सुबेरिन जमा हो, यानी एक तरह से भूसे का यानी स्ट्रा का आ, किया जाता है। और उसमें क्या किया जाता है, तीन परसेंट सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ उस स्ट्रा को या उस भूसे को पानी के अंदर, नमी के अंदर रख दिया जाता है दो से तीन दिन के लिए, जिससे उसके अंदर जो लिग्निन, पेक्टिन, सुबेरिन है वो घुल करके अलग हो जाते हैं और इससे क्या है, उसका डाइजेशन बढ़ जाता है, उसका पाचन बढ़ जाता है। वैसे ही चारे का यूरिया उपचार किया जाता है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, जिन खाद्य पदार्थों में डीसीपी की मात्रा तेरह परसेंट से कम होती है उनमें यूरिया की मिलावट की जाती है। लेकिन यहाँ पर हम यूरिया उपचार की बात कर रहे हैं। यूरिया उपचार खाद्य पदार्थों का किया जाता है, जैसे पशुओं के लिए जो भूसा होता है, भूसे में तीन से चार परसेंट यूरिया की मिलावट आप कर सकते हो, परमिसिबल है, यानी टॉक्सिसिटी नहीं होगी। वैसे ही हरा चारा है तो हरे चारे में आप पॉइंट फाइव परसेंट यानी आधा परसेंट तक यूरिया मिलावट कर सकते हो। ऐसे ही राशन है तो राशन में एक परसेंट तक आप यूरिया ऐड कर सकते हो। और वैसे ही दाना है यानी कंसंट्रेट है, इसमें तीन परसेंट तक आप यूरिया मिलावट कर सकते हो। और वैसे ही आपको यूरोमल जो ब्लॉक है या यूरिया मोलासेस ब्लॉक है उनके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। तीन किलोग्राम वजन का होता है एनडीडीबी द्वारा, और उसमें मोलासेस होता है फोर्टी फाइव परसेंट, फिफ्टीन परसेंट यानी पंद्रह परसेंट। ये यूरिया मोलासेस ब्लॉक भी इंपॉर्टेंट है भाई प्रश्न, पंद्रह परसेंट इसमें यूरिया, पैंतालीस परसेंट मोलासेस खनिज होते हैं इसके अंदर, बिनौले की केक या कॉटन सीड केक होती है। ये सब आपको आना चाहिए, इंपॉर्टेंट है ये सब।
राधे राठौड़। हाँ भाई, अब हम आपसे प्रश्न कर लेते हैं एक सिंपल सा, बताइए शरीर में कैल्शियम फास्फोरस का अनुपात कितना होता है? What is the ratio of calcium and phosphorus in body? बताएँ। ज्यादातर बच्चों का सही है दो अनुपात एक, ये दस एक बता रहे वो गलत है। हाँ, टू रेज टू वन। देखिए जो टोटल शरीर का कैल्शियम है उसका 99% जो भाग है वो दांतों और अस्थियों में पाया जाता है, ठीक है। वैसे ही जो कुल फास्फोरस होता है उसका 80% फास्फोरस वो दांतों और हड्डियों में पाया जाता है। कुल मैग्नीशियम होता है उस मैग्नीशियम का 70% भाग दांतों और हड्डियों में पाया जाता है। यानी दांत और हड्डियाँ कैल्शियम और खनिजों, जितने भी खनिज है उनका एक तरह से स्टोर हाउस होता है। ज़्यादातर खनिजे काय में, खनिज काय में पाए जाते हैं, दांत और हड्डियों में पाए जाते हैं। वैसे ही आपसे मैं पूछूं ब्रान, ब्रान आपने सुना होगा, अनाजों का जो बाह्य आवरण होता है उसे ब्रान कहते हैं। एक ब्रान डिजीज मैंने आपको बताई दी थी, मिलर्स डिजीज भी कहते हैं उसको, उसको big neck disease, sorry big head disease भी कहते हैं, घोड़ों में होती है और फास्फोरस की कमी से होती है। तो वो वाली ब्रान की हम बात करें तो इस ब्रान में आप कैल्शियम और फास्फोरस का अनुपात बताएँ, बताएँ भाई, ब्रान में कैल्शियम और फास्फोरस का रेशियो बताएँ। कमल सोलंकी, विकास डांगी, बताएँ भाई, काफी सारे बच्चे हैं, बताएँ। कमल सोलंकी, सिर्फ और सिर्फ ब्रजेश गुजर ने सही आंसर दिया है। ब्रान में कैल्शियम और फास्फोरस का अनुपात होता है एक अनुपात दस, वन रेज टू, कैल्शियम और फास्फोरस ये रेशियो होता है। फास्फोरस दस गुना होता है, यानी bran is the richest source of phosphorus, इसीलिए तो उसका नाम ब्रान है। फास्फोरस की कमी से पशुओं में एनेस्ट्रस हो जाता है, एनोरेक्सिया हो जाता है, भूख की कमी हो जाती है, पाइका हो जाता है। और यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन ज़्यादातर बच्चे नहीं बता पाए। <clears throat> तो आप, अब आप ध्यान रखेंगे कैल्शियम की तुलना में फास्फोरस दस गुना तक होता है और वैसे खा, खाद्य पदार्थों की पूछ, पशुओं के खाने में रेशो, आदर्श रेशो कैल्शियम और फास्फोरस का ये टू रेस टू वन ये ही होना चाहिए और यही बॉडी में होता है, लेकिन ब्रान में ये देखिए उल्टा पुल्टा हो जाता है, ब्रान में फास्फोरस दस गुना तक होता है कैल्शियम का। और ऊन में मैंने आपको नाइट्रोजन सल्फर का बता ही दिया था पाँच अनुपात एक, और वैसे ही आपको मैंने पशुओं के आहार में एन और एस का रेशियो बताया था, वो टेन रेस टू वन, ऐसे याद रखना आप। बताइए पशु, बछड़े का प्रथम मल क्या कहलाता है? ठीक है, बछड़े का प्रथम मल बताइए क्या कहलाता है? बताएँ भाई आंसर। बिल्कुल ठीक है, अभी हाँ थोड़ा रिलैक्स हो गया आप लोग इस क्वेश्चन से। म्यूकोनियम कहलाता है, म्यूकोनियम कहलाता है। और जो कोलेस्ट्रम होता है वो हम हाँ, बीस्टिंग भी बोलते हैं। ये फर्स्ट मिल्क होता है मादा का प्रसव के बाद में, इसको कोलोस्ट्रम कहते हैं। अगर प्रोटीन कंटेंट देखें तो इसमें सेवन सेवनटीन परसेंट तक प्रोटीन होता है। अगर एग के अंदर प्रोटीन देखें तो ये भी याद रखने की चीज़ है, तेरह परसेंट प्रोटीन, और शरीर के अंदर बॉडी के अंदर देखें तो भी सत्रह परसेंट, और अगर हम मीट के अंदर देखें तो मीट में भी ध्यान रखना नाइनटीन परसेंट, उन्नीस परसेंट प्रोटीन होता है। ये प्रोटीन कंटेंट भी ध्यान रखें। अब मैं आपसे एक शानदार प्रश्न पूछता हूँ, वसा में, फैट में कार्बन कितना प्रतिशत होता है? बताएँ भाई, फैट में कार्बन कितना परसेंट होता है? संदीप पाटीदार ने बहुत अच्छा आंसर दिया, फैट में जो कार्बन है वो 77 परसेंट होता है। देखिए जैसे हम घी तेल जलाते हैं, घी तेल में से इतना सारा धुआँ निकलता है काला, वैसे कागज जलाते हैं जब नहीं, तो कागज हो गया सेलुलोज का बना हुआ, कार्बोहाइड्रेट का बना हुआ, उसमें इतने धुआँ नहीं क्योंकि कार्बन कम होता है उसमें। फैट वाली चीज़ों में ऑयल जो जलता है तब बहुत ज़्यादा कार्बन निकलता है, तो कार्बन वैसे ही ज़्यादा होता है फैट वाली चीज़ों में। हाँ भाई, अगला प्रश्न आपसे पूछूं मैं, प्रोटीन में, ये भी इंपॉर्टेंट है, प्रोटीन में नाइट्रोजन कितना परसेंट होता है? कमल सोलंकी 90 परसेंट नहीं है। प्रोटीन में नाइट्रोजन का परसेंटेज बताएँ।
देखिए संदीप पाटीदार गलती कर बैठा, ऐसे झटका लगता है। फिफ्टी बताया आपने, या सोलह होगा, सोलह, सिक्सटीन। हमने नाइट्रोजन पूछा और आपको शायद हाँ कल परसों की लाइव क्लास में ये बात हमने बताई थी। अगला प्रश्न आप बताएँगे, बधिया, बधियाकृत यानी कैस्ट्रेटेड, कैस्ट्रेटेड रैम को क्या कहते हैं? रैम को और बक दोनों के लिए एक ही टर्मिनोलॉजी यूज जाती है। हम्म बताएँ। ये नरेंद्र वर्मा मेंढा कह रहा है, मेंढा, वेडर कहते हैं, वे, बिल्कुल वेडर या वेडर। नेक्स्ट प्रश्न, जेल्डिंग आपको पता ही है, बधियाकृत घोड़े को जेल्डिंग कहते हैं, बधियाकृत सुअर को, बधियाकृत मुर्गे को कैपन कहते हैं, बधियाकृत मुर्गे को कहते हैं कैपन। अब आप मुर्गी के शरीर का सामान्य तापमान बता दीजिए, सिंपल प्रश्न कई बार पूछ लिए जाते हैं। मुर्गी के शरीर का सामान्य तापमान बताएँ, ऐसे प्रश्न भी पूछ लेते हैं। बिल्कुल मानसी सिंह का आ गया 107, और 107 अगर आपको ऑप्शन में नहीं मिले और 106 मिल जाए तो भी आप टेंशन मत करना। <clears throat> 107 degree ये फ़ारेनहाइट में भैया, हाँ अगर सेंटीग्रेड में पूछे तो लगभग हो गए 41 42 के आसपास। अगला प्रश्न आप बताएँगे, सुअर के लिए एक अतिरिक्त आवश्यक अमीनो अम्ल होता है सुअर के लिए, वो बताएँ। मोहर सिंह कीरा, लोकेंद्र सिंह, काजल सेन, गौर सिंह टाट, हेमा राजौरिया, नरेंद्र वर्मा, बताएँ ये प्रश्न का उत्तर बताएँ। बिल्कुल लाइसिन। एक बच्चा लिनोलिक कह रहा है, अरे लिनोलिक भैया क्या है लिनोलिक, अभी मैं बता देता हूँ। देखिए फैटी एसिड्स हैं, आपको पता होगा वसा या फैट किससे बनती है। वसा या फैट बनती है वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल से, ग्लिसरॉल से, इनसे बनती है फैट। और जो फैटी एसिड्स हैं इनको दो भागों में डिवाइड किया जाता है, एक तो सैचुरेटेड फैटी एसिड और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। आपने आजकल एक नाम प्रचलित हो रहा है PUFA, P U F A, PUFA, poly unsaturated fatty acid. ये स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे रहते हैं, जिनमें कई सारे द्विबंध पाए जाते हैं, डबल बॉन्ड यानी अनसेचुरेटेड। देखिए आपने पढ़ा होगा एल्कीन एल्केन एल्काइन, इस तरह से सिंगल बॉन्ड होता है वो होता है सैचुरेटेड, और जो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वाले यौगिक होते हैं वो होते हैं अनसेचुरेटेड। ये इसके लिए इन और इसके लिए आइन। तो ये <clears throat> यहाँ पर सैचुरेटेड फैटी एसिड जो होते हैं वो शरीर के लिए आवश्यक नहीं होते हैं, इनको अनावश्यक बोलते हैं, अनावश्यक यानी नॉन एसेंशियल। अनावश्यक क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये नहीं चाहिए हमें। इनका एग्जाम्पल है स्टीयरिक और पाल्मिटिक। इस तरह के जो एसिड हैं वो होते हैं स्टेरिक एसिड, पाल्मिटिक एसिड, इनको बोलते हैं संतृप्त वसीय अम्ल या अनावश्यक वसीय अम्ल। ये इंपॉर्टेंट है। अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स को हम आवश्यक वसीय अम्ल भी बोलते हैं, आवश्यक वसीय अम्ल भी बोलते हैं। और इसके अंदर जो एग्जाम्पल है वो ओलिक है, लिनोलिक है, लिनोलिक है और लिनोलेनिक है, अरेचिडोनिक है, arachidonic A R A arachidonic acid. तो oleic acid, linoleic acid, linolenic acid और arachidonic acid, all these are unsaturated fatty acids which are essential for uh, animal body. तो ये uh, जो आप बोल रहे थे लिनोलिक, इसके लिए हमने बोला है। मुर्गी के चिकन में होता हर्ट, ये क्या बोला है भैया? हाँ ठीक है, इससे संबंधित प्रश्न मैं पूछता हूं आपसे। बताएं भाई, मुर्गी के अंडे का इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है? 21 दिन। आपको पता होगा जिस मुर्गी के अंडे का निषेचन हो गया, निषेचन कहाँ होता है? इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है मुर्गी में। आपको पता है पंद्रह मिनट योक, पंद्रह मिनट में योक जो है इनफंडिबुलम में ओवरी से त्याग करके आता है। इलेक्ट्रिक डिस्टरबेंस है भैया।